Om शांति, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके पसंदीदा शो Ek Mulakat में। आज के हमारे मेहमान मित्रों, ग्रामीण विकास के राज्य मंत्री श्री Sudarshan Bhagat जी हैं, जिन्होंने समाज में उसकी गतिविधियों को बदलने में, सुधारने में भारी भूमिका निभाई है। आइए उनसे एक मुलाकात करते हैं। भाई साहब, आपका Ek Mulakat शो में बहुत बहुत स्वागत है।
जी।
मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि अभी वर्तमान समय में आप किस तरह की सेवाओं में व्यस्त हैं?
वर्तमान समय में मैं राजनीतिक क्षेत्र में हूँ और भारत सरकार में ग्रामीण राज्य मंत्री के रूप में आदरणीय प्रधानमंत्री भाई नरेंद्र मोदी जी के मंत्रिपरिषद में राज्य मंत्री के रूप में मैं काम देख रहा हूँ।
जी जी। जी जी। तो किस तरह की वहाँ पर सेवाएं होती हैं, मतलब बेसिकली आपको क्या-क्या करना होता है वहाँ पर, क्या हैंडल करना होता है?
नहीं, वैसे कि मैं जिस विभाग का काम देखता हूँ वो ग्रामीण विकास से जुड़ा हुआ है
जी जी।
और मुख्य रूप से ग्रामीण विकास में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजनाएं हैं, राष्ट्रीय आजीविका मिशन है, एनआरएलएम का काम है, आवास योजनाएं हैं, प्रधानमंत्री आवास योजनाएं,
हम्म हम्म। जी जी। जी।
और सामाजिक सहायता कार्यक्रमों के अंतर्गत वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन
हम्म हम्म।
और विकलांगजनों के लिए भी, खास करके जो दिव्यांग हैं उन लोगों के लिए भी पेंशन का कार्यक्रम सामाजिक सहायता कार्यक्रम के तहत चलता है।
जी जी जी।
इसी प्रकार कपाट है, ड्रिंकिंग वाटर के साइड में भी, खास करके वाटर सोर्स के साइड में भी काम है कि हम पानी को, जल का हम कैसे संरक्षण कर सकते हैं, छोटे-छोटे डेमों के माध्यम से, चेक, चेक डेमों के माध्यम से कैसे पानी को बचाया जा सके।
हम्म हम्म। हम्म। बहुत अच्छा। आ, भाई साहब, आपका brahma kumaris में आना हुआ तो आध्यात्म की तरफ आपका रुझान पहले से ही था कि इस किस तरह से आपका आना हुआ, and how much are you interested in spirituality?
<laughs> थोड़ी आध्यात्मिक के प्रति थोड़ी अभिरुचि है बचपन से ही, थोड़ा बीच-बीच में या बचपन से ही अपने विद्यार्थी काल से, छात्र जीवन से ही हमने थोड़ी इस प्रकार के आध्यात्मिक साहित्यों का अध्ययन करना, चाहे वो गीता महाभारत के रूप में हो, चाहे साहित्य के रूप में स्वामी विवेकानंद के या अन्य जो हमारे जो खास करके जो दार्शनिक साहित्य हैं, ऐसे साहित्यों को पढ़ने का थोड़ा विद्यार्थी काल से अभी रुचि रही है।
जी। जी। फील्स जी जी जी। तो brahma kumaris में आना कैसे हुआ?
एक कार्यक्रम के माध्यम से, निमित्त तो कोई ना कोई कार्यक्रम होता है माध्यम, और हमारी लंबी इच्छा थी पिछले, मैं समझता हूँ कि गत एक वर्ष से प्रयास चल रहे थे brahma kumaris जी संस्थाओं के तरफ से भी, संस्था के माध्यम से भी कई कार्यक्रमों के लिए आग्रह किए गए कि आप हमारे इस कार्यक्रम में भाग लीजिए, लेकिन समय अभाव के कारण या कार्यक्रमों की व्यवस्था के कारण मैं समझता हूँ कि बीच में हमने समय दे नहीं पाया।
जरूर जरूर। जी जी जी।
खास करके मेरे विभाग से ही जुड़े हुए ग्राम विकास पे गांव और अध्यात्म, कल अपने इसी विषय पर अभी संस्था की तरफ से जो सेमिनार हो रहा है, कार्यशाला चल रही है, तो इसी कार्यशाला में मैं भाग लेने के लिए मैं कल माउंट आबू में आया था।
जी जी जी। जी जी, ज्ञान सरोवर में अभी जो कॉन्फ्रेंसेस चलती रहती, कैसा रहा भाई साहब आपका अनुभव?
जी ज्ञान सरोवर में जो कार्य जी उस कार्यशाला के अलावे भी भिन्न भिन्न कार्यक्रमों में हम गए। कार्यशाला के पश्चात वहाँ जो भी प्रतिनिधि उस कार्यक्रम में भाग ले रहे हैं, फिर शाम में सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लेना, अपने भाइयों के तरफ से, बहनों के तरफ से जो भी कार्यक्रम की प्रस्तुति थी, ग्रामीण जीवन पर था आधारित नाटक लोगों ने, बच्चों ने खेला, बहनों ने कुछ नृत्य प्रस्तुत की संगीतों के माध्यम से, तो बड़े अद्भुत है।
जी।
और मुझे लगा कि निश्चित रूप से, और हमने कहा भी किसी भी कार्यक्रम में सांस्कृतिक कार्यक्रम के बिना वो कार्यक्रम कहा जाए कि पूरी नहीं होती और अधूरी रहती है।
वो कार्यक्रम पूरा नहीं। जी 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 जी, ये हमारी संस्कृति के साथ।
<laughs> और अपनी संस्कृति, अपने देश की जो संस्कृति है, इसकी जो विरासतें हैं, और कहीं ना कहीं हम इन कार्यक्रमों के माध्यम से मंचों में जो हम स्थान देते हैं, तो मैं समझता हूँ कि आज, आज के संदर्भ में इसकी अत्यंत आवश्यकता है।
जी। हम्म हम्म। जरूर जरूर।
खास करके सभी पवित्र स्थानों का आश्रम से, खास करके संस्थान से जुड़े हुए सभी स्थानों पर मेरा जाना हुआ, और मैं समझता हूँ कि बाबा ने बड़ा अद्भुत तो आध्यात्मिक क्षेत्र में, साधना के क्षेत्र में एक बड़ा काम किया है।
जी। अ, भाई साहब आप तो दूसरी संस्थाओं में भी जाते रहे होंगे, तो वो संस्था और यहाँ आपने कुछ यहाँ कुछ अलग अनुभूति की क्या?
हाँ,
आपको कुछ यहाँ पर अलग कोई सा विशेष चीज़ आपको देखने मिली हो, आप क्या हमारे साथ शेयर करें?
अब जिस लाइन से हम जुड़े हुए हैं तो अलग-अलग।
संस्थाओं में भी जाने के अवसर प्राप्त होते हैं और हर संस्थाओं की अपनी अपनी एक विचारधाराएं होती है काम करने का।
हम्म हम्म। जी जी जी।
ठीक है, लक्ष्य सबका एक होता है, लेकिन कहीं ना कहीं कार्य करने की, काम करने की पद्धतियां भिन्न भिन्न होती हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी।
भ्राता के रूप में, चाहे हमारे बहने के रूप में, चाहे दादियों से जो मिलना हुआ, तो मैं समझता हूँ कि एक अद्भुत शांति का एक अनुभव अनुभव हुआ।
आपके अनुभव। जी जी।
और परस्पर एक स्नेह का जो भाव है, एक आत्मीयता का जो भाव है एक दूसरे से मिलने का, मैं समझता हूँ कि बहुत खूब मैंने देखा और मुझे लगा कि काफ़ी मुझे स्नेह अपने आश्रमवासियों के तरफ से भी, संस्था की तरफ से भी प्राप्त है।
जी। बहुत अच्छा। आ, भाई जी, आप दादियों से मिले, वो अनुभव आपका क्या चिरस्मरणीय रहने वाला है? आपको क्या लगता है, आप क्या ये चीज़ आपको हमेशा खींचती रहेगी इस तरफ?
आध्यात्मिक के क्षेत्र में मैं समझता हूँ कि ब्रह्म कुमारी जी विश्वविद्यालय ने, ईश्वरी विश्वविद्यालय ने एक सघन प्रयास किया है और आज के समय में मुझे ऐसा लगता है व्यक्तिगत रूप से, मेरा जो अनुभव हमने जो देखा, जो मैं अनुभव कर रहा हूँ कि भौतिक सुख के साथ साथ, भौतिकता के साथ साथ आध्यात्मिक का भी सामंजस्य रहना चाहिए।
जी जी।
और जब तक दोनों का संतुलन नहीं होगा और जब दोनों की संतुलन जब बिगड़ती है तो कहीं ना कहीं आज देश के अंदर भी हो, चाहे देश के बाहर भी, दुनिया के अंदर में भी, कहीं ना कहीं अनबैलेंस हो जाने से, दोनों में अनबैलेंस होने से कहीं ना कहीं बहुत सारी समस्याएं खड़ी होती हैं।
जी। बहुत सारी समस्याएं खड़ी हो जाए। जी भाई साहब, आप ग्राम विकास का बहुत काम कर रहे हैं, उस तरफ बहुत आप ध्यान दे रहे हैं। हमारी संस्था भी, हमारी जो विंग्स है, उन्नीस विंग्स है हमारी, हम भी गांव में जाके काफ़ी वहाँ के एजुकेशन, वहाँ की मेडिकल फैसिलिटीज, सैनिटेशन, बहुत हद तक ये सारी चीज़ों को लेके हम भी वहाँ पर बहुत काम करते हैं। क्या हम और आप मिलके कुछ एक बड़ा परिवर्तन कर सकते हैं? आपको क्या लगता है?
निश्चित रूप से एक बड़ी परिवर्तन आ सकती है। हमारी सरकार की भी प्राथमिकता है ग्राम विकास का कि शहरों की तरह आज भी गांव में जो भी तकनीकी सुविधाएं हैं, चाहे जो भी बुनियादी आवश्यकता है, चाहे शिक्षा का हो, चाहे स्वास्थ्य का हो, चाहे तकनीकी क्षेत्र का हो। आज हम डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, डिजिटल के माध्यम से जो भी हम सेवाएं एक शहर को जो प्राप्त होती है, वो सेवाएं गांव को भी मिले। वहाँ की खेतियाँ चाहे हो, क्योंकि गांव तो कमोबेश कहा जाए कहीं ना कहीं वो कृषि आधारित होता है, क्योंकि गांव के रहने वाले अधिकांश लोग किसान होते हैं और उनकी आय और आर्थिक उपार्जन का भी मुख्य आधार खेती होता है।
जी जी। जी जी जी।
तो कैसे गांव की खेती उन्नत हो और कैसे शाश्वत खेती हो सके, कैसे वहाँ के रोजगार, वहाँ के युवाओं को रोजगार मिले, क्योंकि आज देश के अंदर में आज सभी गांवों की एक बड़ी समस्या है पलायन।
जी।
रोजगार की तलाश में लोग शहरों की ओर भागते हैं।
जी जी।
हम कैसे शहरों की भीड़ को हम रोक सकते हैं, और उसके लिए विकल्प यही है कि कहीं ना कहीं हमें एक रोजगार की जो संभावनाएं हैं, रोजगार कहीं ना कहीं गांव के अंदर में ही तलाशनी पड़ेगी, ताकि गांव से पलायन रुके।
हम्म हम्म हम्म। जी। जी जी जी।
और उसके लिए बेसिक सबसे बड़ा आधार, और आज भी गांव के अंदर में कहा जाए तो कृषि, एग्रीकल्चर एक ऐसा एक पार्ट है जहां आज भी रोजगार के एक बहुत बड़े स्कोप हैं।
जी जी निसंदेह।
और अधिकांश लोग आज ठीक है, एक बहुत बड़ी आबादी आज कहीं ना कहीं खेती से जुड़ी हुई है।
हम्म, जी।
तो मैं कह सकता हूँ कि कृषि रोजगार का एक बहुत बड़ा आधार है और उसको आज के संदर्भ में और हम उसको कैसे बेहतर कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कृषि की तरफ लोगों का आकर्षण बढ़े और कृषि भी आने वाले समय में जीविका उपार्जन का एक अच्छा आय का स्रोत बन सके।
जी। जी जी जी।
ऐसा मैं समझता हूँ कि इसमें सरकार के तरफ से भी और गैर सरकारी संगठनों के तरफ से भी, और मैं ही कहूँगा कि सरकार और गांव यानी किसान, उसके बीच में जो भी गैर सरकारी संगठनें हैं उसमें हमारी ब्रह्म कुमारी जी भी आ सकती हैं, ब्रह्म कुमारी जी अपना ये संस्था भी आ सकती हैं, अन्य जो भी गैर सरकारी संगठन है जो सामाजिक क्षेत्रों में काम करते हैं, उनको एक सेतु के रूप में आज काम करने की आवश्यकता, हाँ मिल के काम करें।
इसकी बहुत विशेष इस पर ध्यान देने की ज़रूरत। हम्म हम्म। जी। जी जी। ज़रूर ज़रूर ज़रूरी है कि हम सब मिलके कुछ एक बड़ा ज़रूर।
और साथ ही हम अध्यात्म को ज़्यादा जोर देते हैं। हमने जो संतुलन की जो, हाँ।
कि मैं ये आपसे पूछने वाली थी कि आज के परिवेश में लोग आध्यात्म से बहुत भागते हैं, स्पेशली जो युवा होते हैं, तो आपका क्या मैसेज है उनके लिए कि आपको कितना लगता है कि ये ज़रूरी है हमारे जीवन को बैलेंस करने के लिए?
हम्म।
आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
नहीं, जी जी जी, मैं यही कहूँगा कि भौतिकता भौतिकता की सुख की एक अपनी सीमाएं हैं। हर व्यक्ति एक दौड़ के बाद कहीं ना कहीं वो व्यक्ति हताश या निराश होता है, ऐसा देखने में आया है, प्रैक्टिकल अनुभव है।
ज़रूर ज़रूर। प्रैक्टिकल हम्म। हम्म हम्म।
और कहीं ना कहीं व्यक्ति भौतिक सुख से आज तक ना उन्हें मानसिक, ना उन्हें तृप्ति हुई है, ना उन्हें मानसिक शांति मिली है। तो कहीं ना कहीं स्वाभाविक रूप से, और आज कई प्रकार की जो समस्याएं दिखलाई पड़ रहे हैं, घरों में हर प्रकार के भौतिक सुख साधन होने होने के बावजूद भी व्यक्ति आज कहीं ना कहीं गलत रास्तों में व्यक्ति भटक रहा है। चाहे चाहे वह नशापान का मामला हो, चाहे आज भिन्न भिन्न प्रकारों की समाज समाज के अंदर में जो कई प्रकार की विसंगति आ रही है या आपराधिक घटनाएं जो बढ़ रही हैं,
जी जी। विकृतियाँ आ गई जी। हम्म। हम्म हम्म।
तो कहीं ना कहीं मैं समझता हूँ कि इस प्रकार के कार्यों में ब्रेक कहीं ना कहीं अध्यात्म की ओर बढ़ने के बाद ही विराम मिल सकती है।
जी जी।
और व्यक्ति अध्यात्म की ओर अगर झुकता है तो उन्हें सही गलत,
निर्णय शक्ति बढ़ती।
नैतिक अनैतिक कौन चीज़ें हैं, निर्णय शक्ति में भी निर्णय शक्ति बढ़ती है और उससे अच्छा बुरा का अनुभव होता है, कौन सी कार्य करनी चाहिए, कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए, उन्हें एक सद्ज्ञान मिलता है।
हम्म हम्म। जी ज़रूर, विवेक बहुत जागृत हो जाता हम्म। जी।
इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि आज के समय में युवाओं के लिए मैं यही कहूँगा कि उन्हें एक तो अपने महापुरुषों की या भारतीय संस्कृति से संबंधित या सांस्कृतिक के साथ साथ हमारे जो भी आध्यात्मिक जो भी महापुरुष हुए हैं या उनकी जो भी सद साहित्य हैं, प्रयास करना चाहिए कि हम उसका अध्ययन करें।
ज़रूर ज़रूर, ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा चेंज ले ले आता है, तो व्यक्तिगत अनुभव रहा है।
हाँ। हाँ जी।
थैंक यू भाई साहब, आप आए, आपने अपनी इतनी सारी बातें हमारे साथ शेयर की, इतने सारे विचार रखे, थैंक यू सो मच.
जी। जी।
और हम आप एक्सपेक्ट करते हैं कि आप फिर यहाँ पर आएँ और यहाँ की एजुकेशन से बहुत बहुत लाभ लें और हमें भी मिले।
जी जी। जी।
<laughs> थैंक यू भाई साहब सो मच।
जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
Om शांति।
नमस्ते। Om.
मित्रों, भारत आज भी अपने गाँवों में रहता है। बहुत ज़रूरी है कि हम गाँवों को शहरों के बराबर विकसित करें, उसका विकास करें, नहीं तो गाँव की जो भी जटिल समस्याएं हैं, परेशानियां हैं, वो वहीं की वहीं रह जाएगी, जिसका सीधा असर हमारे देश की अर्थव्यवस्था पर पड़ेगा। तो आइए हम सब मिलके इसे सुधारने का एक संकल्प लें। इसी संदेश के साथ मैं नेहा आपसे विदाई लेती हूँ। अगले कार्यक्रम में फिर एक नए मेहमान के साथ आपके सम्मुख हाजिर होंगे। तब तक रखिए अपना ख्याल। Om शांति।